दोस्तों, भारत और अमेरिका के जेट इंजनों के डील को लेके आया और एक बड़ा खबर। और दोस्तों, ये खबर F414 इंजनों को लेके नहीं है, बल्कि ये खबर है F404 इंजनों को लेके। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि जनरल इलेक्ट्रिक जो कि भारत के साथ एक तरफ जहां पे F414 इंजनों को लेके डील कर रहा है और इन इंजनों को भारत में प्रोड्यूस करने को लेके तैयारी कर रहा है, तो वहीं पे जनरल इलेक्ट्रिक के सामने और एक इंजनों के डील हासिल करने को लेके मौका है। रिपोर्ट के मुताबिक जनरल इलेक्ट्रिक को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से और 120 से अधिक F404 GEIN 20 इंजनों का ऑर्डर दिया जा सकता है और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इन इंजनों का इस्तेमाल अपने तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों में करेगा। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और इंडियन एयरफोर्स के बीच में एडिशनल 100 तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के खरीदने को लेकर बातचीत चल रहा है और जल्द ही इसे लेकर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अपने फाइनल डिसीजन ले लिया जाएगा। और दोस्तों, additional Tejas mark one A aircraft मतलब एडिशनल इंजनों का ऑर्डर, और इसी कारण के वजह से जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ से भारत के साथ एडिशनल 120 या 120 से अधिक इंजनों को लेके एक तरीके से बातचीत भी शुरू हो चुका है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से शायद नेक्स्ट ईयर एडिशनल 100 तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्ट के डील को लेकर हस्ताक्षर कर लिया जाए। और दोस्तों, उसके साथ ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की तरफ से जनरल इलेक्ट्रिक के साथ एडिशनल इंजनों को लेकर बातचीत शुरू किया जाएगा। अब दोस्तों, इससे पहले अगर देखा जाए तो साल 2021 में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा 716 मिलियन डॉलर के लागत से करीबन 99 F404 इंजनों को खरीदने को लेकर एक ऑर्डर दिया जा चुका है। और दोस्तों, इन इंजनों का इस्तेमाल असल में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा साल 2021 में जो डील हासिल किया गया था, जो basically 73 Tejas mark one A और 10 Tejas mark one twin seated trainer variant है, उन्हीं डीलों के अंतर्गत इस्तेमाल किया जाएगा। हालांकि दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि अब तक जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ से भारत को करीब करीब 75 F404 इंजनों का डिलीवरी किया जा चुका है और इसके अतिरिक्त और निन्यानवे इंजनों के डिलीवरी किया जाना है, जिसका इस्तेमाल भारत आने वाले समय में अपने एयरक्राफ्टों में करेगा। और दोस्तों, ये जो निन्यानवे जेट इंजनों के डीलों के ऊपर साल 2021 में हस्ताक्षर हुआ था, उस डील के अंतर्गत पहले बैच के इंजनों का डिलीवरी असल में इसी साल के अंत तक जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ से किया जाना है। और दोस्तों, इन्हीं इंजनों का इस्तेमाल शायद फरवरी महीने में डिलीवर किए जाने वाले एयरक्राफ्टों में किया जाए। हालांकि दोस्तों, जनरल इलेक्ट्रिक और F414 इंजनों के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का जो यात्रा है, ये असल में आज से एक दशक पहले शुरू हुआ था। असल में साल 2004 में पहली बार हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से 17 F404 GEIN 20 इंजनों का ऑर्डर किया गया था, जिसका इस्तेमाल तेजस एयरक्राफ्टों के लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन एयरक्राफ्ट और नेवल प्रोटोटाइपों में किया गया। जबकि दूसरे बैच के अंतर्गत असल में साल 2007 में इंजनों का ऑर्डर किया गया था। और दोस्तों, इस दरमियान इंजनों के संख्या पहले के मुकाबले में थोड़ा ज्यादा और करीब करीब 24 इंजन था, जो कि तेजस एयरक्राफ्टों के जो पहला स्क्वाड्रन है उनमें इस्तेमाल किया गया। अब दोस्तों, ऐसे में अब तक जो 75 इंजनों का डिलीवरी किया जा चुका है, उनका इस्तेमाल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अपने लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन एयरक्राफ्ट और तेजस मार्क वन एयरक्राफ्टों के जो दो स्क्वाड्रन है उनमें तो कर ही रहा है, साथ में शायद ये जो नए ऑर्डर है उनके अंतर्गत भी इन्हीं इंजनों का इस्तेमाल किया जाए। अब दोस्तों यहाँ पे बड़ा सवाल ये है कि भारत की तरफ से तो 83 तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों का ऑर्डर पहले दिया गया था, जबकि इन ऑर्डरों के साथ 99 इंजनों को परचेस किया जा रहा है और अब 100 एयरक्राफ्टों का जहाँ पे बात किया जा रहा है तो वहीं पे 100 एयरक्राफ्टों के साथ 120 इंजनों को खरीदने को लेकर बात किया जा रहा है, तो इन इंजनों में इतना बढ़ोतरी क्यों है? तेजस तो सिंगल इंजन एयरक्राफ्ट है, मतलब एक एयरक्राफ्ट के लिए एक इंजन का जरूरत पड़ता है, तो भारत की तरफ से अतिरिक्त इंजनों को क्यों परचेस किया जा रहा है? तो दोस्तों इसका भी जवाब सिंपल है कि भारत जहां पे अपने एयरक्राफ्टों के लिए इंजनों को परचेस कर रहा है तो वहीं पे कुछ एडिशनल इंजनों को इसलिए परचेस किया जा रहा है ताकि कोई इंजन अगर खराब होता है तो उसके कारण एयरक्राफ्टों को ग्राउंडेड रहना ना पड़े और तुरंत ही उन इंजनों को इन एडिशनल इंजनों के द्वारा रिप्लेस कर दिया जा सके। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए कुछ एडिशनल इंजनों को इसके साथ परचेस किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों इंजनों के रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए शायद भारत को ज्यादा मुशक्कत करना ना पड़े, क्योंकि ए फोर वन फोर इंजनों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन इंडिया डील के साथ बताया जा रहा है कि भारत को F404 इंजनों के सपोर्ट और मेंटेनेंस को लेके भी अमेरिकी कंपनी जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ से मदद किया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे F414 इंजनों का बात हो ही रहा है तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये वही इंजन है जिसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अमेरिका दौरे के दरमियान खबरों में लाया गया था और जानकारी ये भी मिला कि भारत की तरफ से इन इंजनों को अमेरिका से परचेस किया जा रहा है और अमेरिका के जो कांग्रेस है उसकी तरफ से इंजनों के परचेस को लेके अनुमति भी दे दिया गया है। और दोस्तों अब इन इंजनों को लेके खबर आ रहा है कि ये जो इंजन भारत में बनेगा ये असल में काफी सस्ते में बनेगा। रिपोर्ट के मुताबिक ऐसे हर एक make in India F414 इंजनों का कीमत चार मिलियन डॉलर से कम होगा। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक भारत और अमेरिका के बीच के ये जो जेट इंजन का डील है ये अपने फाइनल स्टेज में है, जिसे कि लेटर ऑफ एक्विजिशन कहा जाता है। अब दोस्तों लेटर ऑफ एक्विजिशन को क्लियर करने के लिए शायद कुछ और दिनों का समय लगे, लेकिन दोस्तों एक तरीके से सभी जो रास्ता है वो ऑलरेडी क्लियर हो चुका जब अमेरिका के कांग्रेस की तरफ से बिना ऑब्जेक्शन के डील को लेकर अनुमति दे दिया गया। अब दोस्तों इस डील के तहत असल में इन अमेरिकी इंजनों को भारत में 80% तक ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत निर्माण किया जाएगा। और आप लोगों के जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि ऐसा पहली बार हो रहा है कि अमेरिका अपने किसी हथियार की इतने अधिक ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी किसी देश को कर रहा है, जबकि वहीं पे दोस्तों भारत में बड़े मात्रा में ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत इन इंजनों को बनाने पर इन इंजनों के कीमत में फिलहाल कोई असर पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक जनरल इलेक्ट्रिक के फैसिलिटी में जब इन इंजनों को निर्माण किया जाता है तब इसका कीमत 3.71 मिलियन डॉलर पर यूनिट रहता है और डोमेस्टिकली भारत में प्रोड्यूस करने पर भी दावा किया जा रहा है कि इसका कीमत 4 मिलियन डॉलर से कम रहेगा, जो कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इंजनों के लिए काफी कॉस्ट सेविंग भी होगा और दूसरी तरफ अब ये भी कह सकते हैं कि इससे भारत बड़े मात्रा में इंजनों को भी निर्माण कर सकेगा। इवन दोस्तों अगर अमेरिका इन इंजनों को किसी अन्य देश को एक्सपोर्ट करना चाहता है और भारत से निर्माण करके भी इन इंजनों को अगर अमेरिका के द्वारा एक्सपोर्ट किया जाता है तब भी इसमें अमेरिका को फायदा होगा। अब दोस्तों कॉस्ट कम होने के कारण जहां पे एक तरफ एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि भारत ऐसे बहुत बड़े मात्रा में इंजनों को अपने एयरक्राफ्टों के लिए परचेस करेगा। तो वहीं पे कुछ रिपोर्टों में एग्जैक्ट नंबरों का भी जिक्र करते हुए दावा किया जा रहा है कि भारत की तरफ से कम से कम 400 F414 इंजनों को खरीदने को लेकर कमिटमेंट किया जा चुका है, जिनका इस्तेमाल तेजस मार्क टू ऐसे एयरक्राफ्टों के साथ साथ AMCA मार्क वन और twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों में किया जाएगा। वहीं पे आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि फिलहाल तो 80 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेकर बातचीत हो रहा है, लेकिन जनरल इलेक्ट्रिक असल में भारत को 100 प्रतिशत तक ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए एक तरीके से तैयार है और जनरल इलेक्ट्रिक आने वाले कुछ सालों में ये 100 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी कर सकता है, जबकि एफ एटीन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन समाप्त हो जाए। फिलहाल दोस्तों एफ एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे एयरक्राफ्टों में F414 इंजनों का इस्तेमाल हो रहा है और जल्द ही एफ एटीन सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटी को बंद किया जाएगा, इसका अनाउंसमेंट भी हो चुका है। और दोस्तों इसके बाद जनरल इलेक्ट्रिक को एक नए एयरक्राफ्ट के लिए नए इंजनों के डेवलपमेंट का जरूरत पड़ेगा और शायद तब F414 इंजनों के संपूर्ण सप्लाई चेन का जिम्मेदारी भारत को ही दे दिया जाए। अब दोस्तों रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही ये जो डील में बचे कुचे कुछ फॉर्मेलिटीज है उसे भी पूरा कर लिया जाएगा और डील के ऊपर हस्ताक्षर कर लिया जाएगा और उसके बाद हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के मदद से जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा इन इंजनों को भारत में ही प्रोडक्शन शुरू किया जाए। हालांकि रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि कुछ प्राइवेट कंपनी भी इसके सप्लाई चेन का हिस्सा बन सकता है, लेकिन दोस्तों ये जो जेट इंजन का डील है ये फिलहाल भारत के लिए अति महत्वपूर्ण डीलों में से एक है, क्योंकि इन इंजनों के डील के बाद एक तरफ जहां पे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर भारत के सामने किसी भी तरीके का कोई बाधा नहीं रहेगा और तेजस मार्क टू के जो सप्लाई चेन है वो संपूर्ण रूप से एक तरीके से इंडिजीनियस हो जाएगा और एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस सपोर्ट सर्विसेबिलिटी को लेकर भारत को कोई इशू नहीं रहेगा। तो वहीं पे दूसरे तरफ इससे AMCA मार्क वन जैसे एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के फेज को भी आगे बढ़ाया जा सकेगा। हालांकि AMCA मार्क टू के लिए भारत की तरफ से अन्य इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा जो कि एक इंडिजीनियस इंजन होगा और रिपोर्ट के मुताबिक इन इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर भारत और फ्रांस के बीच में फिलहाल बातचीत चल रहा है। पर वहीं पे 80 प्रतिशत टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ भी अगर ये इंजन भारत में बनता है और भारत को अगर इंजनों के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट नहीं भी मिलता है तब भी F414 इंजनों के डील के कारण भारत को एक तरीके से आत्मनिर्भर होने का एक मौका मिलेगा और दूसरी तरफ सप्लाई चेन को लेकर भी भारत इंडिपेंडेंट हो सकेगा। और दोस्तों आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि इससे जेट इंजन रिलेटेड एक्सपीरियंस भी भारत को हासिल होगा और शायद सप्लाई चेन स्ट्रांग होने पर इसका इस्तेमाल भारत अपने कावेरी इंजनों के प्रोडक्शन या कावेरी इंजनों के अपग्रेडेड वेरिएंटों को बनाने के लिए कर सके। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि जेट इंजनों को लेकर किस तरीके से ये दो न्यूज है ये भारत के लिए बड़े और महत्वपूर्ण न्यूज है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।